हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में मैं word problems एनसीईआरटी या दूसरे बुक से कलेक्ट करके लेकर के आया हूँ। आज हम लोग फिर से word problems को सॉल्व करेंगे। ये मेरा थर्ड वीडियो है word problems के ऊपर। चलिए स्टार्ट करते हैं जहाँ से मैंने लास्ट टाइम छोड़ा था वहीं से स्टार्ट करते हैं। तो ये आप प्रॉब्लम को देख सकते हैं कि ये आज का हमारा पहला प्रॉब्लम है। आ, ये प्रॉब्लम है, one says give me a hundred friend, I shall then become twice as rich as you. The other replies, if you give me ten, I shall be six times as rich as you. Tell me what is the amount of their respective capital. तो आसान भाषा में समझते हैं कि दो दोस्त हैं, यहाँ पे मैं अपने आप को एक एज्यूम कर लेता हूँ और आप जो देख रहे हैं उसको मैं दूसरा मान लेता हूँ। मान लेते हैं हम दोनों दोस्त हैं। तो मैंने आपसे कहा, मैं फर्स्ट हूँ, आप सेकंड हैं। मैंने आपसे कहा कि तुम मुझे सौ रुपये दे दो और ऐसा करने के बाद I shall be I shall then become twice as rich as you. फिर उसके बाद मैं तुमसे दोगुना अमीर हो जाऊंगा, तुम्हारे पास जितना पैसा उससे ज़्यादा पैसा मेरे पास हो जाएगा। तो तुमने मुझसे कहा कि अगर तुम मुझे दस रुपये दे दोगे, तुमने मुझसे ये कहा कि मुझे दस रुपये दे दो, मतलब अगर मैं आपको दस रुपये दे दूं तो आपके पास मुझसे सिक्स टाइम्स ज़्यादा रुपए होगा। एक मानी छः गुना ज़्यादा। I shall be six times as rich as you. अब इसको हम लोग यहाँ पे रख करके देखते हैं। तो मैं यहाँ पे ए बन जाता हूँ और आप लोगों का नाम बी दे देता हूँ। जो भी देख रहे हैं आपका नाम बी है। मैंने आपसे कहा, अब मेरे पास मान लेता हूँ कि ए अमाउंट ही है, मेरे पास मेरा नाम ए है और मेरे पास ए अमाउंट ही है और आप बी हैं, आपके पास बी अमाउंट है, मतलब आपका नाम अगर बी है और आपके पास बी अमाउंट ऑफ मनी है, यही। या फिर अगर हम चाहें तो अलग अलग दे सकते हैं कि let one friend has X amount of money. चलिए ऐसा कर लेते हैं कि मेरा नाम ए है, मेरे पास एक्स अमाउंट ऑफ मनी है, मतलब एक्स रुपया है, आपका नाम बी है, आपके पास वाई रुपया है। ऐसा मैंने आपसे कहा, ए ने बी से कहा कि भाई तुम मुझे सौ रुपये दे दो, तो एक्स जो है आपसे सौ रुपये लेगा। तो जब आपसे सौ रुपये लेगा तो एक्स के पास सौ रुपये हो गया ना ज़्यादा। लेकिन ऐसा करने के बाद आपके पास भी तो सौ रुपये कम हुआ होगा। आपके पास जो भी था, आपके पास कितना रुपया था, वाई रुपया था, आपके पास भी तो सौ रुपये कम हुआ। अब मैंने कहा अगर ऐसा तुम करते हो तो मेरे पास तुमसे दोगुना ज़्यादा रुपए हो जाएगा।
तो ये जो डबल है ना, इसको समझने के लिए पहले मैं एक छोटा सा एग्जांपल दूँगा, क्योंकि अक्सर बच्चे जो टू है ना वो किसी और तरफ लगा देते हैं। अब इसको हम लोग समझने के लिए एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, एक बच्चा है, एक किड है और उसके फादर हैं, ठीक है। अब किड बोल रहा है, किड ने कहा कि अगर मेरे पास थर्टी इयर्स एज और आ जाए, मेरे एज में थर्टी इयर्स अगर और जुड़ जाएगा, या मेरे एज में अगर फिफ्टी इयर्स और जुड़ जाएगा, फिफ्टी इयर्स, बच्चे ने बोला कि मेरे उम्र में पचास साल अगर और जुड़ जाए तो मेरी उम्र अपने फादर से डबल हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने किड और फादर का एग्जाम्पल इसलिए लिया कि आप इसको विजुअलाइज कर सकते हैं, ये आपके रियल लाइफ में ये बात आप सोच सकते हैं। तो बच्चे की उम्र मान लेते हैं कि एक्स है और फादर की उम्र वाई है, ठीक है। तो बच्चे ने कहा कि उसकी उम्र में पचास साल अगर और जुड़ जाए तो वो अपने फादर की उम्र से डबल हो जाएगा। तो फादर का उम्र वाई है, इसकी उम्र से डबल हो जाएगा। इस बार फादर की एज से फिफ्टी नहीं ले रहा है वो, ऐसा नहीं कर सकता। क्वेश्चन के भी अपने दायरे होते हैं। अब ये नहीं कर सकता कि बच्चा कहेगा कि आप अपनी एज से मुझे फिफ्टी दे दो, तो ये आप जानते हैं ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। अमाउंट तो दे सकते हैं वो, लेकिन उम्र से कैसे दे सकते हैं, मतलब ये हो ही नहीं सकता। इसीलिए तो अब पचास वो साल किसी तरह से उसको उम्र में जोड़ दिया जाए, चाहे गलती से, मान लीजिए डॉक्यूमेंट में गलती से जुड़ जाए, वो सब बात की बात है। तो पचास साल अगर इसकी एज में जुड़ जाए तो बच्चे का एज एक्स था, उसके उसमें पचास साल जुड़ गया, तो पहले दस रहा होगा तो अब साठ हो गया। तो ऐसा करते हुए पिताजी की उम्र से वो डबल हो जाता है। तो अगर ये डबल हो रहा है, आप इधर फिर से टू मल्टीप्लाई कर देंगे, तो आप सोच के देखिए ये फोर टाइम्स ज़्यादा हो जाएगा, फोर टाइम्स। चलिए मैं एक एग्जांपल दे देता हूँ यहीं। एक्स की जगह मैं मान लेता हूँ कि बच्चे की उम्र टेन ईयर्स थी, ठीक है, और फादर की ईयर थर्टी थी। बच्चे की उम्र एक्स जो थी वो टेन ईयर्स थी और वाई जो है फादर की उम्र जो है वो थर्टी ईयर है। यहीं पे एग्जाम्पल आप देख लीजिए। तो अगर आप बच्चे की उम्र टेन प्लस फिफ्टी करेंगे तो विच इज़ सिक्सटी है ना, और फादर की उम्र कितनी है थर्टी। तो देखिए ये तो अभी डबल हो गया ना इससे। अगर आप इधर टू और मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये वन ट्वेंटी हो जाएगा ना थर्टी से। तो देखिए अब ये फोर टाइम्स ज़्यादा हो गया, हो गया ना, ये तो दिख रहा है, साफ साफ दिख रहा है यहाँ पे। तो अगर बोला है बच्चे ने कि मेरी उम्र डबल हो जाएगी, मतलब आपको जो मल्टीप्लाई करना है वो, वो बच्चे की तरफ नहीं करना है, वो आप फादर की तरफ करेंगे। अब आपको लग रहा होगा कि यार ऐसा क्यों होगा, बच्चा डबल हो रहा है, बच्चा डबल हो रहा है, लेकिन हम दोनों को इक्वल टू के साइन के साथ दिखा रहे हैं ना। तो अगर इक्वल टू के साइन के साथ दिखा रहे हैं तो बराबर तो तभी होगा जब बच्चा तो ऑलरेडी, मान लीजिए जैसे उसने बोला कि ऐसा होगा अगर पचास साल उम्र उसमें जुड़ा, बच्चे ने बोला कि फिफ्टी ईयर्स जैसे उसकी एज में जुड़ गया तो वो डबल हो गया। अब तो जैसे ये जुड़ा एक्स प्लस फिफ्टी हो गया, वो डबल हो चुका है, डबल हो गया।
अब उसमें और टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो डबल की जगह फोर टाइम्स हो जाएगा, जो कि दिख रहा है आपके सामने, मैंने यहाँ एग्जाम्पल दिया है। तो ये डबल हो चुका है, लेकिन फादर तो बेचारे अभी भी हाफ हैं। तो फादर में जब टू से मल्टीप्लाई करेंगे तब वो जाके उसके बराबर खड़े हो जाएँगे। तो आप देखिए थर्टी में टू मल्टीप्लाई करूँगा तभी तो सिक्सटी होंगे ना। या एक और काम कर सकते थे कि जो बेटा है उसी की तरफ हाफ मतलब टू से डिवाइड कर दें, तब दोनों बराबर होगा। यही बात यहाँ पे भी है। तो इसमें बोला गया है कि x plus अगर ये हंड्रेड रुपीज ले लेता है तो अपने दोस्त से दोस्त से या फिर मैं यहाँ पे आपको पॉइंट किया है मैंने बी, आपसे मेरी जो, जो मेरे पास पैसा है वो आपसे डबल हो जाता है। ठीक है, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ। मेरे पास जो अमाउंट है x plus hundred वो आपके अमाउंट से डबल हो जाता है। ध्यान दीजिए, मेरे अमाउंट डबल हो जाता है, जैसे ही मैं हंड्रेड आपसे लेता हूँ मेरा डबल हो जाता है, तो ऑलरेडी हो चुका है वो डबल, ऑलरेडी हो गया है डबल, जैसे एज वाले केस में मैंने दिखाया अभी आप। अब डबल हो गया और इधर ही मैं डबल मल्टीप्लाई कर दूंगा। अक्सर ये गलती होती है कि बच्चा सोचता है कि अच्छा डबल हो रहा है ना तो इधर ही टू से मल्टीप्लाई करेंगे। नहीं सर, अगर आपने इधर टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो डबल तो पहले ही है, जैसे ही हंड्रेड लिया तो डबल हो चुका हूं मैं, मतलब आपके पास मान लेते हैं कि सेवेंटी फाइव है तो मेरे पास वन फिफ्टी हो चुका है, तो डबल तो हो गया, और टू और एक टू मल्टीप्लाई कर देंगे तो अब डबल की जगह क्या हो जाएगा, फोर टाइम्स ज्यादा हो जाएगा। तो इधर टू मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, जो डबल हुआ है उसको दूसरी तरफ हम टू से मल्टीप्लाई, या फिर इधर हम हाफ टू से डिवाइड कर देंगे, तो ये दोनों आपस में बराबर इक्वेशन के फॉर्म में। अब हम कहेंगे अच्छा अब तुम दोनों बराबर हो गए, तो देखिए इसको लिखेंगे x plus hundred equals to two y minus two hundred. तो एक्स टू वाई को हम इधर ले आते हैं लेफ्ट साइड में, minus two y is equals to hundred को उधर ले जाएंगे लेफ्ट साइड में, सॉरी राइट साइड में, तो minus hundred minus two hundred is minus three hundred. ये हो गया हमारा इक्वेशन। उम्मीद है कि ये बात आपको समझ में आई होगी। मैं दोबारा भी एक और सवाल इस तरह का लिया है, उसमें फिर से मैं एक्सप्लेन करूंगा इसको। उसके बाद है क्वेश्चन है, if you give me ten, अब आपने मुझसे कहा, आपने मुझसे कहा कि अगर मैं आपको दस रुपए दे दूं तो आपके पास मुझसे छह गुना ज्यादा हो जाता है। देखिए कैसे करेंगे इसको। आपके पास कितना रुपया है वाई, मेरे पास कितना रुपया था एक्स, आप मुझसे कितना चाह रहे हैं दस रुपए। अगर आपको मैंने दस रुपए दे दिया तो भाई मेरे में कम भी तो हुआ होगा। अब कौन सिक्स टाइम्स ज्यादा हो रहा है? आप मुझसे छह गुना ज्यादा हो रहे हैं। जैसे ही मैंने आपको दस रुपए दे दिया आप छह गुना ज्यादा हो चुके हैं, मैं ऑलरेडी कम हो चुका हूं, सिक्स टाइम्स कम हो चुका हूं। अब मुझे दोनों को, लेकिन हम दोनों को इक्वल टू के साइन के साथ दिखाना चाहते हैं, तो कैसे आप दिखाए, कैसे कहिएगा बराबर? आप मुझसे छह गुना ज्यादा है और मैं छह गुना कम हूं और आप कह रहे हैं कि हम दोनों बराबर हैं, तो बेवकूफी वाली बात है, कभी भी बराबर नहीं है। तो अगर हमें बराबर दिखाना है तो हम क्या करेंगे, या तो आपकी तरफ हम छह से डिवाइड कर दें या तो हम मेरी तरफ आप छह से मल्टीप्लाई कर दीजिए, अब ये दोनों बराबर हो जाए। ठीक है, ये है क्वेश्चन।
तो अब इसको सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा? Six x minus sixty is equals to y plus ten. दूसरी भाषा में आ, इसको अगर हम लिखें six x minus y equals to ten और सिक्सटी इधर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा? Sixty sixty plus ten seventy. ये है क्वेश्चन। अब इसको मैं सॉल्व करके भी आपको दिखा देता हूँ। उसके लिए मैं इधर थोड़ा सा इरेज कर लेता हूँ। इरेज कर लूँगा तो फिर आसान हो जाएगा। तो let me and take the tool, different tool, so that की इरेजर थोड़ा सा फास्ट हो जाए। And this of white out. तो अब मैं आपको यहाँ पे बना के यही वाला क्वेश्चन दिखाता हूँ कि क्या है ये। और ऐसा एक और एग्जांपल मैंने लिया हुआ है, तो एक और क्वेश्चन मैंने लिया हुआ है, तो उसमें भी आपको समझने का ये मौका मिलेगा। तो एक इक्वेशन है मेरे पास x minus two y equals to minus three hundred and दूसरा इक्वेशन है six x minus y equals to seventy. तो आप क्या करेंगे, ये इस इसको सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए सिक्स थ्री एटीन हंड्रेड हो जाएगा और ये सेवेंटी रह जाएगा। तो ये बढ़िया है कि इसको टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं कर देते हैं और ये जैसा वैसे छोड़। तो अगर इसको मल्टीप्लाई बाय टू करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स टू जो twelve x minus two y equals to one hundred and forty. ये अब वेस्ट हो गया, इसका कोई रोल नहीं है, इसका कोई। तो मैं यहाँ पे अब आगे सॉल्व कर देता हूँ। ऐसा इसलिए किया ताकि दोनों का कोफिशिएंट सेम हो जाए। तो अब आप देखिए दोनों का y का कोफिशिएंट मेरा सेम हो चुका है। सेम हो गया तो अब सब्ट्रैक्ट करेंगे, ऐड करेंगे तो minus two y minus two y minus four y हो जाएगा और x plus twelve x thirteen x हो जाएगा। तो दोनों वेरिएबल हमारा मेंटेन रहेगा। मैं इसलिए साइड हट गया हूँ कि आप अच्छे से देख सकें। तो हम दोनों को ऐड नहीं करेंगे, हम सब्ट्रैक्ट करेंगे। सब्ट्रैक्ट करने से एक वेरिएबल हमारा खत्म हो जाएगा, यही इंटेंशन भी रहता है। तो ये कंप्लीटली ऑफ हो गया। X माइनस ट्वेल्व एक्स कितना हो गया, minus eleven x equals to minus three hundred minus one forty is minus four hundred and forty. Minus minus cancel, x is equals to forty. X की वैल्यू आ गई हमारे पास फोर्टी। ओके, अब x की वैल्यू अगर फोर्टी आ गई तो मैं यहाँ पे प्लग कर देता हूँ और इससे y निकल जाएगा। तो forty minus two y equals minus three hundred. So आप देख सकते हैं forty plus three hundred equals to two y. तो forty plus three hundred is three hundred and forty, sorry, divided by two equals to y. तो y की वैल्यू कितनी हो गई, वन हंड्रेड एंड सेवेंटी थोड़ा सा मतलब बिल्कुल ही कॉम्पैक्ट हो गया है क्योंकि नीचे मेरे ख्याल से जगह नहीं है। हाँ नीचे जगह नहीं है। तो y की वैल्यू हमारे पास 170 हो गई। लेकिन अब जो इक्वेशन बोला है मुझे जानना है कि वो सही है कि नहीं है। आ, क्या वो तो चलिए मैं नीचे जा कर के बना देता हूँ फिर मैं उसको मिटा दूँगा ठीक है। इक्वेशन में बोला गया था कि मेरे पास x है आपके पास y रुपीज़ है आप मुझे हंड्रेड दे दीजिए मैंने आ, मैंने आपसे हंड्रेड ले लिया तो ऑफकोर्स आपके पास हंड्रेड से कम भी हो गया। फिर था क्वेश्चन कि भाई ऐसा करने से मेरा अमाउंट आपसे डबल हो जाता है तो मैं अपनी तरफ़ टू से मल्टीप्लाई नहीं करूँगा क्योंकि जैसे मैंने हंड्रेड ले लिया मेरा ऑलरेडी डबल हो चुका है तो मैं टू से आपकी तरफ़ मल्टीप्लाई करूँगा। यही एक्चुअली में इक्वेशन भी था, अगर आप देखें पीछे तो मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए, यही इक्वेशन था। X plus hundred equals to, देखिए टू इधर लगा के मैंने काटा था ना आपको समझाने के लिए, फिर मैंने कैंसिल किया था। Equals to two times x minus y minus hundred था तो उसको मैंने मिटा दिया था इसको सॉल्व करने के लिए। तो इसको अगर आगे बढ़ाऊँगा मैं तो देखते हैं। अब एक्स और वाई निकल चुका है मेरा, वाई कितना है? 170, जरा डाल के देखते हैं। Two multiplied by one seventy minus hundred and x की जगह मेरे ख्याल से कितना निकला था, शायद इसकी जगह 40। तो अब आप देखिए 140, अब चेक करिए 170 माइनस हंड्रेड कितना हुआ, 70, 70 मल्टीप्लाई टू कितना होता है, 140, आ गया ना 140। इसी तरह से दूसरे इक्वेशन में भी जब आप चेक करेंगे तो सेटिस्फाई हो जाएगा। तो ये तरीका है बनाने का। इसमें मैंने आपको ये पार्ट अच्छे से समझाने की कोशिश की है जिसमें कि किधर आप मल्टीप्लाई करेंगे किधर डिवाइड करेंगे, ये पार्ट मैंने आपको समझाया है जो अक्सर ही बच्चों को दिक्कत होती है। तो चलिए इसके बाद मैं दूसरा प्रॉब्लम लेता हूँ। उम्मीद लगाता हूँ कि सेकेंड प्रॉब्लम के बाद ये कॉन्सेप्ट आपका और क्लियर हो जाएगा। दूसरा प्रॉब्लम भी इसी तरह का है। A and B each have certain number of mangoes. वहाँ पे पैसा था, यहाँ पे मैंगोज आ गया। ए है और ये बी है। A says to B, A ने बी को कहा, मैंने आपको कहा, आप फिर से बी बन जाइए, मैं ए बन जाता हूँ। मैंने आपको कहा if you give thirty of your mangoes, तो ए के पास कितने मैंगोज हैं, मान लेते हैं ए के पास स्मॉल ए मैंगोज है और बी के पास स्मॉल बी मैंगोज है। मैंने आपसे बी, मैंने बी से कहा, मतलब मैंने आपसे कहा कि आप मुझे थर्टी आम दे दीजिए, थर्टी मैंगोज दे दीजिए। तो अगर आप मुझे थर्टी दे देते हैं तो मेरे पास जितना भी आम है उसमें तो तीस और ऐड हो जाएगा ना, तो प्लस थर्टी हो गया, तो प्लस थर्टी। लेकिन ऐसा करने के बाद आपके पास भी तो तीस कम हो गया होगा, तो आपके पास बी मैंगोज है, आपके पास तो तीस कम हो गया होगा। ये भी बहुत बड़ी मिस्टेक है। अक्सर बच्चे इधर तो थर्टी ऐड कर देते, इधर नहीं घटाते, तो वो गलत हो जाता है। और यही काम एज वाले में करेंगे तो और गलत हो जाएगा। अगर आप सोचेंगे कि भाई एज इसमें जुड़ गया तो पिताजी में से कम हो जाएगा, भाई एज आप नहीं दे सकते, कोई किसी को नहीं दे सकता। ओके, उसके बाद बोला गया है I will अगर ऐसा करते हैं तो I will have twice as many as left with you तो फिर मेरे पास, तुम्हारे पास जितना है उससे डबल हो गया। पैसे जैसा ही है, डिट्टो वही है। मेरे पास उतना मैंगो हो जाएगा, तुम्हारे से डबल मैंगो हो जाएगा। तो किसके पास डबल हो रहा है? मेरे पास डबल हो रहा है ना। मैं कौन हूँ यहाँ पे? कैपिटल ए मैं यहाँ पे कैपिटल ए हूँ। कैपिटल ए मैं हूँ। तो मेरे पास डबल मैंगो होता है। जैसे मैंने थर्टी लिया, मेरा ऑलरेडी डबल हो चुका है। अब अगर मैं यहाँ पे फिर से अगर टू से मल्टीप्लाई कर दूँगा तो कितना टाइम्स हो जाएगा? फोर टाइम्स ज़्यादा हो जाएगा। तो मुझे अपनी तरफ़ फोर नहीं करना, आपकी तरफ़ डबल करना है। आपकी तरफ़ डबल करने के लिए आपकी तरफ़ डबल क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि हमें दोनों को बराबर दिखाना है, इक्वेशन बनाना है। तो इक्वेशन बनाने के लिए इक्वल टू इक्वल टू करना है तो मुझे अपनी तरफ़ टू नहीं लिखना है, तो आपकी तरफ़ लिखना है ताकि हम फिर दोनों को बराबर दिखा सकें। अब इससे एक इक्वेशन तैयार हो गई और वो है इसको सॉल्व कर लेंगे, इससे हमारा एक इक्वेशन तैयार हो जाएगा। तो that is A plus thirty equals to two B minus sixty. अब हम लिखेंगे A minus two B equals to minus sixty और थर्टी उधर चला जाएगा माइनस नाइन्टी। माइनस सिक्सटी है प्लस थर्टी उधर जाएगा माइनस थर्टी, तो minus sixty minus thirty is minus ninety. इसको हम एक इक्वेशन का नाम दे देते हैं। ओके, अब दूसरा स्टेटमेंट है इसी में, दूसरा स्टेटमेंट दे रखा है कि अब आप, मेरे ख्याल से अब आप ही मुझसे मांगेंगे, if you give me A says to B, okay ये खत्म हो गया। बी रिप्लाईज, अब आपने रिप्लाई किया, if you give me ten I will have thrice as many as left, बिल्कुल डिट्टो उसी के जैसा हो गया, वहाँ सिक्स टाइम्स था, यहाँ थ्राइस है। If you give me ten, आपने मुझसे कहा कि अगर मैं आपको दस दे देता हूँ तो आपके पास मुझसे तीन गुना ज़्यादा आम हो जाएगा। आपके पास मुझसे तीन गुना, मतलब मेरे पास एक किलो तो आपके पास तीन किलो, हालाँकि किलो के हिसाब से नहीं है, नंबर्स के हिसाब से, मतलब मेरे पास सौ आम है तो आपके पास तीन सौ हो जाएगा, मेरे पास दो सौ आम है तो आपके पास छः सौ आम हो जाएगा, एंड सो ऑन, थ्री टाइम्स हो जाएगा। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, देखते हैं इसको कैसे लिखना है। मैं इसका कलर चेंज कर लेता हूँ, ब्लू। अब है कि आपने मुझसे कहा, बी आप है, ए मैं हूँ, आपके पास जो आम है उसका नाम है बी, बी नंबर ऑफ आम है, मेरे पास ए नंबर ऑफ आम है। आपने मुझसे दस आम मांगा, चलिए मैंने आपको दस दे दिया, तो आपके पास दस ऐड हो गया। अब जाहिर सी बात है दिया तो मेरा कम हो गया होगा। ऐसा करने के बाद आप मुझे कहते हैं कि जैसे ही ये काम होता है ना तो आपके पास मुझसे तीन गुना ज़्यादा होता है, थ्री टाइम्स, मतलब थ्री से मल्टीप्लाई होगा। कौन मल्टीप्लाई होगा? आपको मल्टीप्लाई करूंगा या मैं अपने आप को? देखिए कायदे से आप तीन गुना ज़्यादा होते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। आप ये कंफ्यूजन में मत रहिएगा कि मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि मैं अगर ए की तरफ मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो ए थ्री टाइम्स हो रहा है, which is Which is incorrect in the sense कि हमें इक्वल टू के साइन के साथ कंपेयर करना है। एक्चुअली में अगर मुझे आ, तीन गुना दिखाना, अगर इक्वल टू का साइन ना हो, तीन गुना दिखाना तो मैं इधर ही थ्री दिखाऊँगा। लेकिन क्योंकि मुझे बराबर करना है तो तीन गुना मैं हो चुका हूँ और अगर फिर से तीन से मल्टीप्लाई कर दूँगा तो नौ गुना हो जाऊँगा। तो अगर मुझे दोनों को बराबर दिखाना है तो या तो मुझे इसको तीन से डिवाइड करना पड़ेगा या तो इधर तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तभी ये तीन आपस में इक्वल होगा, इक्वेशन आपस में इक्वल होगा। तो अब हम इसको सॉल्व करेंगे, b plus ten is equal to three a minus thirty. आप सॉल्व करेंगे तो आप लिख सकते हैं थ्री ए जैसा है वैसे रहने दीजिए, बी को इधर ले आते हैं तो three a minus b, ten पहले से है, थर्टी इधर आ जाएगा तो फोर्टी हो जाएगा। Three a minus b equals to forty, ये रहा three a minus b equals forty, ये हमारा सेकेंड इक्वेशन होगा। अब हमें क्या करना है, दोनों को आपस में इक्वेट करना है। तो कैसे करेंगे, सेकेंड वाले इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। आपके मन में सवाल बहुत सारे आ रहे होंगे कि सेकंड को क्यों किया आपने, फर्स्ट को किसी नंबर से थ्री से क्यों नहीं कर दिया। आप किस, फिर से मेरा जवाब है, आप बिल्कुल कर सकते थे। मैंने सेकंड को इसलिए किया क्योंकि फोर्टी भी तो मल्टीप्लाई होगा ना, तो फोर्टी टू जो एट्टी होगा। अगर मैं इसको थ्री से करता ए का कोफिशिएंट सेम बनाने के लिए तो नाइन्टी इंटू थ्री भी करना पड़ता विच इज़ टू सेवेंटी, और ये फोर्टी रहता, तो कोई प्रॉब्लम नहीं था, बट नंबर काफ़ी बड़ा हो जाता, एक बहुत बड़ा एक बहुत छोटा रहता। इसीलिए मैंने ऐसा किया ताकि दोनों आसपास के नंबर हो जाए। तो जब मैं टू से इसको मल्टीप्लाई करूंगा तो ये थ्री टू जो सिक्स ए हो जाएगा, माइनस टू बी हो जाएगा, एंड फोर टू जो एट, that is eighty हो जाएगा। तो अब इस इक्वेशन का कोई रेलिवेंस नहीं, मैंने सिर्फ इसको काटने की जगह ये काम कर दिया। ठीक है, अब इसको सॉल्व कर देते हैं। तो जाहिर सी बात है ये भी माइनस टू बी है, ये वाला भी माइनस टू बी है, तो दोनों को हम ऐड तो नहीं कर सकते। क्या करेंगे, दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो माइनस, ये माइनस का प्लस, ये प्लस का माइनस। अगर हम ऐड करते तो minus two b minus two b minus four b होता, ए प्लस सिक्स ए सेवन ए होता, याद रखिए। तो दोनों वेरिएबल बचा रहता तो हमारे लिए कैलकुलेशन असंभव सा हो जाता। इसीलिए मुझे एक वेरिएबल हटानी है, उसके लिए पूरा आप लीनियर इक्वेशन के लेक्चर्स को सुने, आपको इसका जवाब मिल जाएगा। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे टू बी हटाने के लिए, एक वेरिएबल हटाने के लिए सब्ट्रैक्ट कर दिया। तो ये टू बी, ये टू बी कैंसिल हो जाएगा, a minus six a is minus five a and minus ninety minus eighty is minus one hundred and seventy, cancel हो गया। A is equals to one hundred and seventy divided by five, five three जा फिफ्टीन, टू जीरो फाइव फोर जा थ्री, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, टू जीरो फाइव फोर जा ट्वेंटी, यस दैट्स राइट। तो ए की वैल्यू हो गई थर्टी फोर, और ए की वैल्यू थर्टी फोर है, आप किसी भी इक्वेशन में डाल के बी की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो मैं फर्स्ट वाले में डाल देता हूँ, ए की वैल्यू यहाँ पे फर्स्ट वाले इक्वेशन प्लग कर देता हूँ। सब आप स्टेटमेंट आप लिख लेंगे, प्लग।
A in first. तो जब आप फ़र्स्ट में रखेंगे तो ए की वैल्यू कितनी है? Thirty four minus two B equals to minus ninety minus two B equals to minus ninety minus thirty four minus two B equals to minus one hundred and twenty four cancel हो गया। माइनस तो B equals to one twenty four by two B की वैल्यू आ गई। अब हम देखते हैं कि जो स्टेटमेंट दिया गया था वो कितना सच है, कितना सही है। स्टेटमेंट था कि इक्वेशन क्या था, चलिए हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। इक्वेशन था कि मैंने आपसे तीस आम मांगे थे और ऐसा करने से मैं डबल हो जाता। तो मेरे पास कितना है, देखिए थर्टी फोर है ना, थर्टी फोर प्लस तीस, आपने मुझे तीस आम दे दिया था। ऐसा करने से मैं आपसे डबल हो जाता। आपके पास कितना है, बी, बी कितना है, sixty two minus thirty into two. देखिए तो थर्टी टू माइनस थर्टी करेंगे तो कितना आएगा, sorry sixty two minus thirty two करेंगे तो कितना आएगा, थर्टी टू है ना, और थर्टी फोर प्लस थर्टी करेंगे तो कितना आएगा, सिक्सटी फोर। तो देखिए हो गया ना थर्टी टू, मे, मेरे पास आपसे डबल आर्म हो गया ना, मेरे पास आपसे डबल आर्म हो गया, लेकिन क्योंकि इक्वल टू का साइन है, हमें इक्वेट करना है, तो ये टू से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो इक्वल हो जाएगा। थर्टी टू मल्टीप्लाई टू कितना होता है, सिक्सटी फोर। तो देखिए sixty four equals to sixty four हो गया ना। लेकिन जब तक हमने ये मल्टीप्लाई नहीं किया तो देखिए तब तक तो स्टेटमेंट सही है ना। मैं, मेरे पास जो आम है वो आपसे डबल है ना, जैसे ही मैंने आपसे तीस आम लिया, देखिए थर्टी फोर, मेरे पास थर्टी फोर आम है, एक ही वैल्यू निकाली है मैंने, और जैसे ही आपसे मैंने थर्टी ले लिया तो मेरे पास सिक्सटी फोर हो गया, लेकिन आपके पास सिक्सटी टू था, उसमें से थर्टी आपने दे दिया तो आपका तो कम हो गया, तो आपके पास तो थर्टी टू है, मेरे पास डबल हो गया आपसे। लेकिन दोनों को मुझे इक्वेट करना है, इसलिए मैंने यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई किया, ठीक है। और इसी तरह से नेक्स्ट वाला इक्वेशन भी है। नेक्स्ट वाले में आपने मुझसे कहा है, मेरे पास थर्टी फोर आम है, आपने मुझसे कहा है कि मैं आपको दस दे दूं, आपके पास है सिक्सटी टू आम, आपने मुझसे दस मांगा है, चलिए मैंने आपको दस दे दिया, तो दस आपको दिया तो मेरे में से कम भी हो जाएगा, ये लीजिए कम कर लिया, तो twenty four, thirty four minus ten कितना होता है, ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर आपके पास सिक्सटी टू प्लस टेन कितना होता है, सेवेंटी टू। देखिए तो ट्वेंटी फोर मल्टीप्लाई थ्री करेंगे तो देखिए सेवेंटी टू आता है, देख लिए करके twenty four into three seventy two होता है, तो हो गया ना आपके पास मुझसे तीन गुना ज़्यादा आम हो गया। लेकिन हमें तो इक्वल टू का साइन है ना, इक्वल टू का साइन का मतलब क्या होता है, इसको थोड़ी इक्वल कहेंगे, इक्वल कब कहेंगे, जब इसको हम थ्री से मल्टीप्लाई कर दें, तो ट्वेंटी फोर इंटू थ्री करेंगे तो कितना आएगा, सेवेंटी टू, और ये कितना है, सेवेंटी, ठीक है। ऐसा उम्मीद है ये सवाल आपको समझ में आ गया।